नमस्कार दोस्तों, एक बार पुनः आप सभी का स्वागत है GYANADDA पे। मैं हूं शेफाली और आज के वीडियो में डिस्कशन करने वाले हैं एक इंपॉर्टेंट वैकेंसी के बारे में जो कि फैशन लाइन की है। असिस्टेंट प्रोफेसरशिप की ये वैकेंसी है। क्या कुछ ऐसा एडवर्टीजमेंट के अंदर में देखते हैं और समझते हैं। तो National Institute of Fashion Technology की तरफ से ये वैकेंसी पोस्ट करी गई हुई है कुछ दिन पहले। असिस्टेंट प्रोफेसरशिप की वैकेंसी है, कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पे है। यहाँ पे लेवल टेन के हिसाब से आपको पेमेंट किया जाएगा। इसका मतलब है कि छप्पन हज़ार एक सौ रुपये प्लस इसमें कुछ अलाउंसेस जैसे कि T A, D A, H R A मिलकर के कुछ कुल मिलाकर के सत्तर से पचहत्तर हज़ार के आसपास या कहें प्लस ही आपकी सैलरी बनती है। कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पे है। टोटल पोस्ट यहाँ पे एक सौ नब्बे है और अगर जनरल वालों के लिए बात करें तो सेवेंटी सेवन पोस्ट है, एससी के लिए ट्वेंटी सेवन पोस्ट है, एसटी के लिए फोर्टीन पोस्ट है, ओबीसी के लिए फिफ्टी थ्री पोस्ट है, ईडब्ल्यूएस के लिए नाइनटीन पोस्ट है, पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स के लिए जीरो एट पोस्ट है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन को देख लेते हैं कि कौन इसमें अप्लाई कर सकता है। सो ऐसे सारे स्टूडेंट जिन्होंने पोस्ट ग्रेजुएशन डिग्री की हुई है, बट किस विषय में, जो कि इन्होंने एनेक्सर वन में मेंशन किया है। तो एनेक्सर वन में जो भी मेंशन पोस्ट ग्रेजुएट की डिग्री है अगर आपके पास में है तो वो आप अप्लाई कर सकते हो। साथ ही आपके पास में तीन साल का एक्सपीरियंस भी होना चाहिए और ये एक्सपीरियंस ज़रूरी नहीं है कि आपने पोस्ट ग्रेजुएशन के बाद में ही किया हो, उसके पहले भी अगर आपने किया है तो आपका काउंट किया जाएगा। या अगर आपने पीएचडी किया है, पीएचडी करने के साथ साथ में अगर आपके पास में एक साल का एक्सपीरियंस है फिर भी आप अप्लाई कर सकते हो। एज लिमिट की अगर बात करें तो चालीस ईयर मैक्सिमम एज लिमिट है, लेकिन यहाँ पे कुछ एम्प्लॉयज़ को जो कि इन्हीं के इंस्टीट्यूट में काम करते हैं उनको कुछ रिलैक्सेशन मिला है और बाकी एस सी एस टी वालों को भी रिलैक्सेशन मिला है, पी डब्ल्यू डी वालों को भी रिलैक्सेशन मिला है। आगे बढ़ने से पहले, रिलैक्सेशन के बारे में बात करने से पहले मैं आपको दिखा दूँ कि यहाँ पे कौन कौन इसमें अप्लाई कर सकता है और इस अप्लाई करने के लिए नीचे आ जाते हैं और एनेक्जर को देख लेते हैं। अगर इन सारे विषयों में आपकी पोस्ट ग्रेजुएशन की डिग्री है तो अप्लाई कर सकते हो, ताकि ये वीडियो वही देखे जिनके लिए ये इंपॉर्टेंट हो, या तो फिर आप शेयर कर दीजिएगा अगर आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है तो। ठीक, अगर आपने क्वालिफिकेशन है आपका master degree with bachelor of design in fashion design में तो आप भर सकते हो। Master design, master degree with bachelor of design in accessory design, product design, fashion and lifestyle accessory, jewellery design, industrial design, master degree with bachelor design in leather design, footwear design, master degree with bachelor design in textile designs, master degree with bachelor design in knitwear design, उसके बाद में master degree of design, master archaeology, MFA with specialization in commercial या visual arts, MFA with specialization in art history and criticism, museology, master degree with bachelor of design fashion communication या कम्युनिकेशन डिजाइन या visual communication, master degree in mass communication या information design, master degree in advertising and branding, advertisement and journalism strategic design, master degree in film design, photography, animation and multimedia graphics and animation, interactive design, digital design, master degree in space design, exhibition, interior design, uh, designing and master degree in computer science, IT, computer application and computer management. So ये 15 यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट इन्होंने मास्टर डिग्रीज़ का यहाँ पे मेंशन किया है। अगर आपकी क्वालिफिकेशन इनमें से किसी भी एक में है और साथ में अगर आपके पास में तीन साल का एक्सपीरियंस है या अगर आपने पीएचडी की हुई है, पीएचडी के साथ में ये डिग्री है आपके पास में और आपके पास में एक साल का एक्सपीरियंस है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। बहुत ही नॉमिनल से बहुत ही अच्छी वैकेंसी है। एज रिलैक्सेशन भी यहाँ पे दी गई हुई है। अपर एज की लिमिट की रिलैक्सेशन एस सी वालों को पाँच साल की मिली हुई है, ओबीसी वालों को तीन साल की मिली हुई है। आपको आपका जो कास्ट सर्टिफिकेट है वो शो करना पड़ेगा। कुछ रिलैक्सेशन पीडब्ल्यूडी वालों स्टूडेंट्स को दिया है, दस साल का रिलैक्सेशन पीडब्ल्यूडी स्टूडेंट्स के लिए है। और अगर आप पीडब्ल्यूडी है साथ में एससी और एसटी से बिलोंग करते हैं या ओबीसी से बिलोंग करते हैं तो टोटल पंद्रह साल का आपको रिलैक्सेशन यहाँ पे मिल जाता है। सैलरी बहुत अच्छी है, सेवेंटी थाउजेंड के आसपास सैलरी है। प्रोसेस ऑफ सिलेक्शन देख लेते हैं। आपका टेस्ट होगा, रिटन एग्जामिनेशन होगा तीन तरीके से। एक तो रिटन टेस्ट होगा, उसके बाद में आपको प्रेजेंटेशन देना रहेगा और आपका इंटरव्यू रहेगा। ये बेसिकली फैशन फील्ड के या कहें फैशन सेक्टर का यहाँ पे recruitment हो रहा है। कॉम्प्रहेंसिव टेस्ट में रिटन एग्जामिनेशन में आपका यहाँ पे दो पार्ट में एग्जामिनेशन होगा। पार्ट वन में पचास क्वेश्चन आएंगे जिसमें general ability, communication ability, general awareness, analytical ability, test of reasoning, data interpretation से क्वेश्चन रहेंगे। पार्ट टू में आपके प्रोफेशनल एप्टीट्यूड से क्वेश्चन रहेंगे जो कि आपकी कंसर्न कॉम्पिटेंसी को चेक करेगा। एलिजिबल कैंडिडेट्स को स्क्रीनिंग के लिए आगे बुलाया जाएगा और परफॉर्मेंस के लिए यहाँ पे शॉर्टलिस्ट करने के लिए फिर आपका लेक्चर और डिमॉन्स्ट्रेशन बाकी के प्रोसीजर होंगे। मेल आईडी में सारी चीज़ें आपको वहाँ पे मेंशन कर दी जाएगी। जनरल इंस्ट्रक्शन आप पढ़ लीजिएगा, अगर आप इसमें इंटरेस्टेड हैं भरने के लिए तो आप बिल्कुल यहाँ पे भर सकते हैं। इस फॉर्म को फिलअप करने के लिए नीचे थोड़ा सा आएंगे और यहाँ पे आपको एक लिंक मिल जाएगा, जो लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी शेयर कर दूंगी। वहाँ से आप आराम से उस पर क्लिक करके अपना फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। रिटन टेस्ट मेजर सिटीज़ में ही होगा, जैसे कि दिल्ली, मुंबई, बेंगलुरु, भुवनेश्वर, भोपाल और गुवाहाटी। इन्हीं मेजर मेजर सिटीज़ में ही आपका रिटन टेस्ट एग्जामिनेशन होगा। अगर आप इस फॉर्म को फिलअप करना चाहते हैं तो इस पर्टिकुलर लिंक पे आप क्लिक करके इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। जैसे ही आप इस लिंक पे क्लिक करेंगे आप इनके ऑफिशियल साइट पे रिलोकेट हो जाएंगे। अपना नाम और ईमेल आईडी यहाँ पे आप मेंशन करके क्रिएट लॉगिन करके आप इसको फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। जैसे आप क्रिएट लॉगिन करेंगे आपकी मेल आईडी पर एक पासवर्ड जाएगा या ओटीपी जाएगा, उसको आप एंटर करके बाकी की डिटेल्स को आप यहाँ पे फुलफिल कर सकते हैं। अगर ये वैकेंसी आपके या किसी भी आपके फ्रेंड के काम की है तो आप ज़रूर से आगे शेयर करिएगा। अगर इस वैकेंसी की फ़ीस के बारे में मैं बात करूँ तो एक हज़ार एक सौ अस्सी रुपये, लगभग ग्यारह सौ अस्सी रुपये यहाँ पे जनरल कैटेगरीज के लिए फ़ीस है। S C, S T, P W D, women candidates and employee of NIFT के लिए एग्जेम्पशन है, मतलब आप अगर इन सब कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपको फीस देने की आवश्यकता नहीं है। अगर आप जनरल कैटेगरी से हैं तो ग्यारह सौ अस्सी रुपये आपको देना होगा, जिसमें एक हज़ार रुपये प्लस आपके अठारह परसेंट जी एस टी टैक्स होंगे। अप्लाई कैसे करना है मैंने आपको बता दिया कि इकतीस तारीख तक लास्ट डेट है, थर्टी फर्स्ट जनवरी तक लास्ट डेट है अप्लाई करने के लिए। तो आप लास्ट टाइम का वेट मत करिए, फटाफट से अप्लाई कर दीजिए। फैशन फील्ड की बहुत सारी लिमिटेड वैकेंसी ही आती है और उनमें से ये वैकेंसी एक है। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो और इन्फॉर्मेटिव लगी हो या अगर आपके किसी फ्रेंड के लिए इन्फॉर्मेटिव ये वीडियो है तो ज़रूर से इसको शेयर करिएगा।
हम अपने चैनल पे यूजीसी नेट की प्रिपरेशन कराते हैं कंप्लीट पेपर वन की, और आपके सामने यहाँ पे काफ़ी सारे वीडियोस अवेलेबल हैं और टीचिंग लाइन से जुड़े हुए जितने भी इंपॉर्टेंट अपडेट्स एंड नोटिफिकेशन आते हैं ऑथेंटिकेशन के साथ में मैं यहाँ पे आपको शेयर करती हूँ। तो मेक श्योर कि आप चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन को प्रेस करिएगा ताकि कोई भी इंपॉर्टेंट अपडेट या नोटिफिकेशन आप मिस ना करिए। Thank you and tata.